हेलो दोस्तों, मैं कृष्ण आर्या और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ARYA COACHING। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की मैथ और फिजिक्स की क्लासेस बहुत ही सरल और यूनिक तरीके से। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं इंटरमीडिएट की फिजिक्स की क्लास। आज की फिजिक्स की क्लास में हम लोग lesson 3 का एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, विभव मापी मतलब Potentiometer आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। अगर हम बात करें lesson 3 के, तो lesson 3 के मैंने सारे के सारे टॉपिक्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए थे। इससे पहले मैं आप लोगों को लाइव क्लास दे रहा था, लेकिन लाइव क्लास में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती थी, इसलिए मैंने लाइव क्लास को बंद कर दिया है। लेकिन अब आप लोग उसी तरह से एक वीडियो डेली मैं अपलोड करता रहूंगा और आप डेली एक वीडियो पाएंगे और आराम से आप अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। मैंने lesson 3 के सारे के सारे टॉपिक्स पहले ही क्लियर कर दिए थे। मैंने आज चेक किया तो उसमें केवल एक ही टॉपिक बचा हुआ था जो कि था विभव मापी। इसको भी मैंने सोचा आज मैं अपलोड कर देता हूं। ऑलरेडी बहुत सारे चैप्टर्स अपलोडेड हैं, lesson 3 तो कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद में लेसन 4 भी आप लोगों का अपलोड है, 6 7 8 9 10 सारे के सारे चैप्टर्स और 1 2 3 सारे चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं चैनल पर। तो आप लोग जाइएगा, वहां पर विजिट करिएगा, जो भी आप चैप्टर पढ़ना चाहते हैं तो आप वहां पर पढ़ सकते हैं, अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चों ने हमसे ये भी कमेंट किया, सर मुझे एक वीडियो मिलता है उसके बाद में सीरियल से वीडियोस नहीं मिलते हैं आपके। तो डेफिनेटली बच्चा मैं कहना चाहूँगा कि सीरियल से वीडियो आप लोगों को निकालना पड़ेगा। कैसे निकालना है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। आपको प्लेलिस्ट में जाना है, कैसे जाना है मैं आपको बताता हूँ और उसके बाद में मैं स्टार्ट करता हूँ आज की क्लास को, विभव मापी को। ओके, सो देखिएगा कैसे जाना है आपको प्लेलिस्ट तक।
तो सबसे पहले आपको आना होता है अपने यूट्यूब एप्लीकेशन में। यूट्यूब एप्लीकेशन हम यहाँ पर खोल चुके हैं और यहाँ पर आपको यूट्यूब एप्लीकेशन का जो सर्च बॉक्स होता है इस पर क्लिक करते हैं और आपको यहाँ पर सर्च करना होगा ARYA COACHING। ओके, जैसे ही आप लोग ARYA COACHING सर्च करते हैं और आपसे ओपन करते हैं तो एक इस तरह का इंटरफेस मिलता है आपको। यहाँ पर दिख रहा है सबसे ऊपर ARYA COACHING, यहाँ पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, इसे आप, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो जब आप क्लिक करेंगे तो आपका ये ARYA COACHING खुल जाएगा। आपको यहाँ पर कई सारे टैब्स दिख रहे हैं, होम है, वीडियो है, वीडियो के बाद प्लेलिस्ट दिख रहा है। तो आपको आना है प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट पर टिक करिएगा तो आपको यहाँ पर एक प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। अब इन प्लेलिस्ट में लेसन वाइज प्लेलिस्ट यहाँ पर बनी हुई है, moving charge and magnetism lesson number 4 ये दिया गया है। इसके बाद में आगे दिए गए हैं सारे के सारे लेसन नंबर 4, आगे बहुत सारे प्लेलिस्ट यहाँ पर क्रिएट की गई हैं। ये न्यूमेरिकल्स की प्लेलिस्ट हैं, ये जो लाइव क्लासेस चल रही थी लेसन 1 लेसन 2 की ये भी दी गई हैं। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगे। लेसन 6 का है, लेसन 7 का है, लेसन 14 का है, लेसन 5 का है, ठीक है।
लेसन टेन का है, लेसन नाइन का भी है, lesson 3 ये है हमारा, लेसन 2 ये है, लेसन 5। अगर आपको नहीं दिखता है पूरा तो आपको यहाँ पर नीचे मोर दिख जाएगा, तो मोर पर आप क्लिक करेंगे तो सारी प्लेलिस्ट खुल जाएंगी। अगर आपको lesson 3 पढ़ना है तो आप यहाँ पर आकर के ये lesson 3 दिया है Electric current वैद्युत धारा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो lesson 3 के सारे वीडियोज़ एक तरफ से आपको सीरियल वाइज मिल जाएंगे। आप लोग देख करके इनका लाभ उठा सकते हैं। जिस लेसन को आपको पढ़ना है बस उस लेसन पर आपको टिक करना है, क्लिक करना है और उसके सारे वीडियोस आपको लेसन वाइज सीरियल वाइज मिलते चले जाएंगे और आप वहां से आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप सीरियल वाइज आप हर लेसन के हर टॉपिक का वीडियो पा सकते हैं। ठीक है,
तो चलो हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज के क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज की क्लास में हम लोग विभव मापी को पढ़ने वाले हैं। लेकिन मैं उससे पहले भी एक बात कहना चाहूँगा कि मैंने एक बार आप लोगों को बताया था कि मैं पढ़ाने के साथ साथ, मतलब टीचिंग के साथ साथ कुछ कविताएं भी लिखता हूं। तो मैंने बहुत सारी कविताएं लिखी थी और उनमें से मुझे कविताएं बहुत सारी अच्छी लग रही थी, तो मैंने सोचा कि ये कविताओं को लेकर के यूट्यूब पे जाना चाहिए, आप लोगों को, आप सब लोगों को सुनाना चाहिए। तो मैंने फिर सोचा कि इस चैनल पर उन कविताओं को डालना अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स हैं और इसलिए मैंने सोचा कि इन कविताओं को हम इस पर नहीं डालते हैं। मैंने एक नया चैनल बनाया है, फिर वो चैनल है अग्रसेन आर्या के नाम से। आप लोग सर्च कर सकते हैं Agrasen Arya, A G R A S E N A R Y A, okay. Agrasen Arya के नाम से एक चैनल है, वहाँ पर विजिट करिएगा, वहाँ पर हमारी सारी कविताएं आप लोगों को मिल जाएंगी। मैं एक एक करके कविताओं को पोस्ट कर रहा हूँ और मुझे उम्मीद है डेफिनेटली जब आप उसे सुनेंगे तो डेफिनेटली आप कहेंगे वाह, बहुत ही अच्छी कविताएं, मुझे अच्छी लगती हैं क्योंकि मैंने बनाई हैं। अब आपको अच्छी लगती हैं या नहीं मुझे नहीं पता, एक बार सुनिएगा और बताइएगा, ठीक है। तो ज़रूर विजिट करिएगा अग्रसेन आर्या चैनल पर। मैं आपको बता देता हूँ स्पेलिंग एक बार, A G R A S E N A R Y A, okay. Agrasen Arya channel पर विजिट करिएगा, वहाँ पर भी उसे सब्सक्राइब करिएगा, उसको भी सब्सक्राइब करिएगा और कविताएं का भी आनंद लीजिए, ओके। सो आज के क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज के क्लास हमें पढ़नी है विभव मापी, ओके। सो विभव मापी हम कहें इंटरमीडिएट का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इस विषय पर, मतलब इस टॉपिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन हर वर्ष आता है और ये विभव मापी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम की दृष्टि से देखें तो भी और नॉलेज की दृष्टि से देखें तब भी, ओके। सो देखते हैं विभव मापी आखिर क्या है, आखिर इसका यूज क्या है। तो सिंपल सी बात है भाई, अगर हमें किसी भी सेल का विभव प्राप्त करना हो, सेल का वैद्युत वाहक बल प्राप्त करना हो, मतलब हमें कोई सेल है हमारे पास और हम उस सेल का वैद्युत वाहक बल नापना चाहते हैं, मापना चाहते हैं, तो अगर हमें वैद्युत वाहक बल मापना है तो हम विभवमापी का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर हमें मापना है तब भी हम विभवमापी का इस्तेमाल कर सकते हैं। कहने का मतलब है किसी सेल के वैद्युत वाहक बल को मापने के लिए या फिर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर को मापने के लिए हम विभवमापी का इस्तेमाल करते हैं, Potentiometer का इस्तेमाल करते हैं। अब कैसे करते हैं ये भी हम लोग देख लेते हैं, इसमें आखिर क्या होता है।
क्या नहीं होता है बच्चा, आपको यहाँ पर थ्योरी ही लिखना है, कोई इसमें डेरिवेशन नहीं है, ठीक है। आपको थ्योरी ध्यान से सुनना है, कैसे लिखना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से सुनिए आप लोग। लेकिन जो मैं समझाने की कोशिश करूंगा आप लोग उसे समझने की कोशिश करिएगा, अदरवाइज आपके ऊपर से निकल जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा दिमाग को कॉन्सेंट्रेट करिएगा यहाँ पर और मैं जो समझा रहा हूं समझिएगा। इसमें होता क्या है, शुरुआत कहां से करना है, इसमें एक सीधा लंबा समान व्यास का तार होता है, ओके, सीधा लंबा समान व्यास का तार होता है जिसे मैंने ए बी से व्यक्त किया है। तो हम कह सकते हैं इसमें एक सीधा लंबा समान व्यास का तार ए बी होता है, सीधा है, लंबा है और समान व्यास का, समान व्यास का मतलब कहीं पर पतला कहीं पर मोटा नहीं होना चाहिए, समान व्यास का होना चाहिए तार, सीधा लंबा समान व्यास का तार ए बी होता है। हो गया ना। अब हम क्या करते हैं, इसके ए सिरे को, किसके ए सिरे को, इस तार के ए सिरे को एक बैटरी B1, ये बैटरी का नाम क्या है, B1, बैटरी B1 के प्लस सिरे से जोड़ देते हैं या पॉजिटिव प्लेट से जोड़ देते हैं, ओके, पॉजिटिव प्लेट से जोड़ दिए। बैटरी B1 के निगेटिव प्लेट को एक कुंजी के, मतलब ये स्विच होता है, कुंजी मतलब स्विच, ओके, कुंजी के तथा एक धारा नियंत्रक आर एच, रिहोस्टेट मतलब धारा नियंत्रक, इससे हम धारा को नियंत्रित करते हैं, हमें कितनी धारा प्रवाहित करनी है इस ए बी तार में, ज्यादा धारा प्रवाहित करनी है या कम धारा प्रवाहित, यहां से हम धारा के मान को घटा बढ़ा सकते हैं, ओके। तो इसके निगेटिव प्लेट को हम एक कुंजी के तथा धारा नियंत्रक आर एच से जोड़कर तार के सिरे बी से जोड़ देते हैं, ओके। इतना समझ में आ रहा है मैंने क्या बोला, पहले इतना ही हम लोग दोबारा बोलते हैं, ठीक है। इसमें एक सीधा लंबा एक समान व्यास का तार ए बी होता है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। तार के सिरे ए को बैटरी B1 के प्लस प्लेट से जोड़ देते हैं या धनात्मक प्लेट से जोड़ देते हैं तथा बैटरी B1 की ऋणात्मक प्लेट को एक कुंजी के तथा धारा नियंत्रक RH से जोड़कर तार के बी सिरे से जोड़ देते हैं, ओके। ऊपर वाला पोर्शन मैंने लिख दिया, जो दिख रहा है बस वही लिखना है, समझिए, जो दिख रहा है बस वही लिखना है। आगे हमें क्या करना है, आप ध्यान से देखिए, इसमें क्या करना है। अब लिखते हैं जिस सेल का वैद्युत वाहक बल ज्ञात करना होता है, मान लिया हमें किसी सेल का वैद्युत वाहक बल ज्ञात करना है तो उस सेल को लेते हैं। किस सेल का, जिस सेल का हमें वैद्युत वाहक बल ज्ञात करना होता है, मान लिया ये हमारे पास सेल है ई, इसका वैद्युत वाहक बल हमें ज्ञात करना है, तो इस सेल का वैद्युत वाहक हमें ज्ञात करना होता है, उसकी प्लस वाली प्लेट को या धनात्मक प्लेट को तार के ए सिरे से जोड़ देते हैं। ध्यान से देखिए, जिस सेल का हमें वैद्युत वाहक बल ज्ञात करना होता है उस सेल की धनात्मक प्लेट को किससे जोड़ देते हैं? तार के ए सिरे से जोड़ देते हैं तथा ऋणात्मक सिरे से या ऋणात्मक प्लेट से एक धारा मापी जी, ये धारा मापी है जी, धारा मापी मतलब धारा को बताती है कि कितनी धारा इसमें प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो धारा मापी जी से जोड़कर जॉकी जे से जोड़ देते हैं। ये जॉकी जे है भाई, जॉकी मतलब जॉकी है, जॉकी कैसा मतलब हम आपको समझा देते हैं। जॉकी क्या है, इस तरह का, जैसे ये वायर है और ये जॉकी है, इस तरह से इस पर चढ़ा होता है और इसमें वायर कनेक्टेड है, ये वाला वायर इससे कनेक्टेड है, ओके। तो ये क्या होता है, इसको हम खिसका करके कहीं भी स्पर्श करा सकते हैं। मान लिया यहाँ पर अभी तार को पकड़े हुए हैं, इसको हम खिसका करके यहाँ पर भी ला सकते हैं, यहाँ पर भी ला सकते हैं, यहाँ पर भी, मतलब इसको खिसकाया जा सके, मतलब जहां पर तार को हमें टच कराना है उसको हम इधर उधर खिसका सकते हैं, उससे हम जॉकी दिखाएं, ठीक है। तो इसके ऋण प्लेट को हम एक धारा मापी जी से जोड़कर जॉकी जे से जोड़ देते हैं। अभी J1 और J2 अभी हम लोगों को नहीं लिखना है, ये केवल स्थितियां हैं, ठीक है। अभी हमने कितना आपको बताया उसको मैं दोबारा दोहराता हूं, ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या बताया है। इसमें एक सीधा लंबा समान व्यास का तार AB होता है। तार के ए सिरे को बैटरी B1 के धनात्मक प्लेट से जोड़ देते हैं, धनात्मक सिरे से जोड़ देते हैं तथा इसके ऋणात्मक सिरे को, किसके, बैटरी के ऋणात्मक सिरे को एक कुंजी के तथा धारा नियंत्रक RH से जोड़कर तार के सिरे B से जोड़ देते हैं, ओके। जिस सेल का हमें वैद्युत वाहक बल प्राप्त करना होता है उस सेल की धनात्मक सिरे को हम बिंदु ए से जोड़ देते हैं या तार के सिरे ए से जोड़ देते हैं तथा इसके ऋणात्मक सिरे से एक धारामापी जी, जी को जोड़कर जॉकी जे से जोड़ देते हैं, जिसे खिसका कर तार के किसी भी बिंदु पर स्पर्श कराया जा सकता है, ओके। तार के किसी बिंदु पर इसे हम स्पर्श करा सकते हैं जॉकी की सहायता से, ओके। अगर ऐसे ही जोड़ देते तो फिर उस इधर उधर खिसका नहीं सकते थे, तो जॉकी के सहारे जोड़ा है जिसको हम इधर उधर खिसका करके कहीं भी स्पर्श करा सकते हैं, ओके। इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब ध्यान से देखना आगे, अब यहां से क्या स्टार्ट होता है, ये काम कैसे करता है, ओके, कैसे हम पता करते हैं। तो होता क्या है, हमें पता है कि बी वन बी वन जो बैटरी B1 की धारा है वो किस तरह से आ रही होगी, डेफिनेटली वो इधर से आएगी, बैटरी B1 की धारा इधर से प्रवाहित होकर के आएगी, प्लस प्लेट इधर है तो इधर ही से धारा आएगी, इधर आ रही होगी, डेफिनेटली यहां तक आई, बिंदु ए तक मान लिया आई, ठीक है। और इधर से जो धारा, ये जो सेल है, सेल की धारा किधर जा रही होगी, वो भी इधर जा रही होगी, ये भी इधर जा रही होगी। अब ये एक धारा इधर की ओर जा रही है, एक धारा इधर की ओर जा रही है, तो हमें ये दिख रहा है कि ये धाराएं जो हैं दोनों एक दूसरे की विपरीत दिशा में है, डेफिनेटली है या नहीं है, समझिए भाई। एक धारा इधर से इधर आने की कोशिश कर रही है, एक धारा इधर से इधर आने की कोशिश कर रही है, तो अब ये धाराएं जो हैं एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में हैं, ठीक है।
तो अब जब ये विपरीत दिशाओं में है तो अब होगा क्या, ये किस तरह से कौन सी धारा किधर जाएगी, आखिर इसकी धारा जीतेगी या फिर इसकी धारा जीतेगी। ध्यान से देखिएगा, ये वाली धारा इधर आएगी ए ई, ये धारा मापी में सिंपल सी बात आपको ये समझना है कि जो धारा है वो कहां पर ले जानी है, इसमें से जो धारा आ रही है, कहीं से भी धारा आ रही है, वो धारा हमें धारा मापी तक ले जानी है। धारा मापी में तक ले जाने के लिए दो रास्ते हैं, एक तो ए ई जे मार्ग है, ए ई ए ई जे, ओके, ए आया ई आया, फिर इधर से होकर के जे आया, तो इसमें धारा मापी में पहुंच गई। एक दूसरा मार्ग है, दूसरा मार्ग क्या है, तो दूसरा मार्ग है ए जे ई, मतलब ए से जे आया, जे से इधर घूम के आ रहा है, तो ई इसमें भी आ जाएगी तब भी, ठीक है। दो मार्ग हैं, अब किस मार्ग से किस समय जाएगी धारा ये आपको समझना है। मैंने क्या बताया है, धारा मापी में धारा को पहुंचाना है, कैसे कैसे, दो रास्ते हैं, एक है ए ई जे मार्ग, एक है ए जे ई मार्ग, ओके, एक इधर से आ सकती है, एक इधर से जा सकती है। अब कैसे जाएगी आखिर वास्तव में ये हमें देखना है। सबसे पहले हमने क्या किया है, हमने क्या किया, हमें पता है कि जो धारा इस तार में जब धारा प्रवाहित होगी तो धारा किस दिशा में प्रवाहित होगी, ए से बी की ओर प्रवाहित होगी। धारा अगर ए से बी की ओर प्रवाहित हो रही है, इसका मतलब है ए से बी की ओर जाने पर हर बिंदु पर विभव कम होता चला जा रहा है, क्योंकि हमेशा धारा अधिक विभव से कम विभव की ओर ही प्रवाहित होती है। अगर धारा ए से बी की ओर प्रवाहित होगी तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं ए से बी की ओर जाने पर हर बिंदु पर विभव धीरे धीरे घटता चला जाएगा। और हमें पता है कि एकांक लंबाई पर विभव में जितना परिवर्तन होगा, जितनी कमी आएगी, उस कमी को ही, विभव परिवर्तन को ही हम विभव प्रवणता कहते हैं। आप लोग याद करिए विभव प्रवणता को जो मैंने पढ़ाया था, मैंने क्या बताया था कि एकांक लंबाई पर विभव में होने वाले परिवर्तन को ही हम क्या कहते हैं, विभव प्रवणता। अब आप लोग ध्यान से देखिएगा, मान लिया ये है तार, आप लोगों को समझाने के लिए मैं अलग थोड़ा सा मैं बना रहा हूं, ए बी तार है, ओके, यहां पर विभव है 100 और यहां पर विभव है 0। मैंने मान लिया, अभी मैंने मान लिया है, यहां पर था 90, यहां पर था 80, यहां पर था कितना, तो यहां पर हमने मान लिया यार 70 और यहाँ पर 60, फिर यहाँ पर आ गया 50, फिर यहाँ पर 40, फिर यहाँ पर 30, फिर यहाँ पर 20 और यहाँ पर थोड़ा और बढ़ा लेते हैं, क्या है अपने हाथ में है तो यार 10 और ये है 0, ओके, ये विभव है। अब हमने क्या किया है, इसके विभव को मापने के लिए हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखना। सबसे पहले हमने जॉकी J1 को खिसका करके, जॉकी J को खिसका करके J1 स्थिति में लेकर के आए। जब हम जॉकी को खिसका करके J1 स्थिति में लेके आए, अब इनको मत ध्यान से देखिए, हमने मान लिया कि यहां पर हमारी धारा मापी, यहां पर हमारा ये तार टच है। जब हमारा तार यहां पर टच था, मान लिया हमने टच कराया था 80 पर, ओके, और यहां पर जो हमारा ये सेल लगा हुआ है, इसका जो वैद्युत वाहक बल है वो हमने मान लिया 50 होगा, होगा अभी हमें पता नहीं है, हमने ज्ञात नहीं किया, ठीक है, लेकिन हमने मान लिया कुछ भी होगा लेकिन ये 50 होगा, मान लिया अभी हमने 50 होगा, मानने के लिए मान लिया, अभी तो हमें पता नहीं, निकालना है, लेकिन हम भाई हम मान के चलते हैं कि 50 होगा, ठीक है। अगर ये 50 होगा और यहां पर हम देख रहे हैं ए और ये जो बिंदु J1 है जो हमने स्पर्श कराया है, इन दोनों के बीच का जो विभवांतर हुआ वो कितना हुआ, 20 का, 100 80, इनके बीच का विभवांतर कितना है, 20 है, इनके बीच में विभवों का अंतर कितना है, 20 का है। अब इनका, इनके बीच का विभवांतर कितना है, 20 है, इसका वैद्युत वाहक बल कितना है, 50 है। इसका मतलब क्या है कि किसका वैद्युत वाहक बल ज्यादा है, किसका वैद्युत वाहक बल का मतलब क्या होता है, विभवांतर, यार मैंने पहले ही बताया आप लोगों को, ठीक है। तो ये 50 है, ये 20 है, कौन जीतेगा, ये जीतेगा। कौन जीतेगा, ये जीतेगा। मतलब ये जब जीतेगा तो धारा किधर से प्रवाहित होगी, इसकी वाली धारा इधर से जाएगी ना भाई, उसकी अगर धारा आएगी तो इधर से जाएगी, लेकिन जब ये जीत रहा है तो इसकी धारा तो हमेशा इस मार्ग से जाएगी। तो हम देख रहे हैं कि जब हमने जॉकी को J1 स्थिति में लाए तो J1 स्थिति में A और J1 के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल से कम था। ए और J1 के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल से कम था, अतः सेल के धारा की प्रधानता होगी। किसकी प्रधानता होगी, सेल के धारा की प्रधानता होगी, क्योंकि सेल से धारा प्रवाहित होगी, क्योंकि इसका विभवांतर ज्यादा है, सेल के धारा की प्रधानता होगी। तब धारा मापी में धारा किस मार्ग से जाएगी, ए J1 और ई मार्ग से प्रवाहित होगी। ए J1 में आएगी फिर ई में आएगी, तो इस तरह से धारा मापी में पहुंच आएगी, इधर से इधर से इधर से आएगी, ठीक है। तो धारा मापी में, तब धारा मापी में धारा ए J1 ई मार्ग से प्रवाहित होगी। टेंशन ना लीजिएगा, पहले समझ लीजिएगा, मैं फिर एक बार लैंग्वेज को बोल करके दिखा दूंगा, ठीक है। इस तरह से प्रवाहित होगी, तो ये धारा मापी में धारा इस तरह से आई, क्लियर हो गया। और जब धारा मापी में धारा ऊपर से आई, ऊपर से आएगी तो डेफिनेटली यहाँ पर जो धारामापी की सुई होगी वो एक और विक्षेपित हो जाएगी। सामान्य अवस्था में धारामापी की सुई ऐसे होती है, जैसे ये धारामापी तो सुई बिल्कुल ऊपर ऐसे सीधी से रहती है, लेकिन जब इसमें धारा आएगी तो वो विक्षेपित हो जाएगी, इस दिशा में आ गई, ठीक है, इस दिशा में आ गई। अब क्या किया हमने, इसको देख लिया। अब हमने J1 को खिसका करके कुछ दूरी पर J2 पर कर दिया, एक ऐसा बिंदु J2 पर टच कराया। जब मैंने J2 पर टच कराया, मान लिया हमने इसको अब की बार 30 पर टच कराया, ओके 30 पर। जब हमने 30 पर टच कराया तो अब A और J2 के बीच का विभवांतर जो था इस सेल के वैद्युत वाहक बल से अधिक हो गया। A और J2 के बीच का विभवांतर 100 और 30 के बीच का विभवांतर कितना, 70, ओके 70, और इसका कितना था 50।
अधिक हो गया कि नहीं? तो मतलब हमने एक जॉकी को खिसकाकर एक ऐसे बिंदु J2 पर स्पर्श कराया जहां पर A और J2 के बीच का विभवांतर जो था वह सेल के वैद्युत वाहक बल से अधिक था। तब सेल के धारा की प्रधानता नहीं होगी, तब बैटरी के धारा की प्रधानता थी। और जब बैटरी के धारा की प्रधानता होगी तो अब सेल वाली धारा इधर से गई थी तो बैटरी वाली धारा इस मार्ग से जाएगी, अर्थात तब धारा मापी में धारा ए ई जे टू मार्ग से प्रवाहित होगी, ए ई जे टू मार्ग से प्रवाहित होगी। अब सुनिए, ए ई जे टू मार्ग से प्रवाहित होगी तो धारा मापी में धारा नीचे से जाएगी। अभी यहां पर ऊपर से आई थी तो धारा मापी की सुई इस, इस, इस दिशा में विक्षेपित हो गई थी। अब की बार जब नीचे से जाएगी तो धारा मापी की सुई अब की बार इधर नहीं आएगी, अब की बार उधर झुक जाएगी, तो अब की बार इस दिशा में विक्षेपित हो गई है, हो गई, हो गई। अब सुनिए, अब आप लोग इतना तो समझ ही सकते हैं, अगर यहां पर जब था तो इस दिशा में थी, थोड़ा हम इसको और खिसकाते तो और सीधी होती जाती, सीधी होती जाती, एक स्थिति ऐसी आती जहां पर बिल्कुल जीरो हो जाती, बिल्कुल सीधी हो जाती, फिर धीरे धीरे और खिसकाते जा रहे हैं और सुई इधर घूमती चली जा रही है। समझ रहे हैं इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है J1 और J2 के बीच में जरूर एक ऐसा बिंदु तो होगा ही, क्योंकि J1 पर इस दिशा में है, J2 पर उस दिशा में है, इसका मतलब इसी के बीच में कोई ऐसा बिंदु जरूर होगा जहां पर धारामापी की सुई बिल्कुल सीधी हुई होगी। इसका मतलब उसमें कोई विक्षेप उत्पन्न ही नहीं हुआ होगा, क्योंकि बिल्कुल सीधी रहने का मतलब है कोई विक्षेप नहीं उत्पन्न हुआ है। तो J1 और J2 के बीच में एक ऐसा बिंदु अवश्य होगा जहां पर धारामापी में कोई, कोई भी विक्षेप उत्पन्न नहीं होगा। इस बिंदु को हम शून्य विक्षेप स्थिति कहते हैं। क्या बोलते हैं हम इस बिंदु को? धारामापी की क्या बोलते हैं? शून्य विक्षेप स्थिति, जिसे हम नल पॉइंट कहते हैं। तो ये हमारा नल पॉइंट है, यहां पर धारामापी में कोई विक्षेप नहीं उत्पन्न हुआ है। और इसी स्थिति में, इस स्थिति में ए और जे के जो बीच का विभवांतर होगा वो सेल के वैद्युत वाहक बल के इक्वल होगा, बिल्कुल बराबर होगा। कहने का मतलब है हम कह सकते हैं कि यहां पर शून्य विक्षेप स्थिति 50 पर आने वाली है, क्योंकि 100 और 50 के बीच का विभवांतर कितना? 50, और इसका भी कितना था? 50। तो यहां पर हम देख रहे हैं कि यहां पर ऐसा पॉइंट यही है 50 जहां पर कोई विक्षेप नहीं उत्पन्न होगा। क्यों? क्योंकि इस समय धारामापी की सुई धारा सॉरी यहां पर देख रहे हैं कि इस समय सेल का वैद्युत वाहक बल और ए और जे के बीच का विभवांतर बिल्कुल समान होगा। ऐसी स्थिति में यहां पर कोई विक्षेप नहीं उत्पन्न होगा और यही शून्य विक्षेप स्थिति कही जाएगी। इस स्थिति में हम देख लेंगे कि ए और जे के बीच का विभवांतर कितना है, 50 है, तो हम कह देंगे सेल का वैद्युत वाहक बल भी 50 है। 30 है तो सेल का विद्युत वाहक बल भी 30 है। जितना भी इनके बीच का विभवांतर होगा वही सेल का विभवांतर होगा। इस तरह से हम ज्ञात कर सकते हैं। समझ रहे हैं ना? तो आप लोगों ने इसको समझ तो लिया होगा, एक बार हम आपको बता देते हैं इसको लिखना कैसे है, ध्यान से सुनिएगा। आप लोगों को सबसे पहले क्या लिखना है, सबसे पहले आपको लोगों को लिखना है कि विभव मापी किसी सेल के वैद्युत वाहक बल या किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के विभव को ज्ञात करने में इस्तेमाल किया जाता है। ओके, फिर लिखेंगे यहां पर कार्यविधि डाल लें या फिर सिद्धांत डाल लें, कुछ भी डाल लें। लिखेंगे इसमें मुख्यतः एक सीधा लंबा समान व्यास वाला तार ए बी होता है, जिसके ए सिरे को बैटरी बी वन के धन सिरे से जोड़ दिया जाता है तथा बैटरी के ऋण सिरे को एक कुंजी के तथा धारा नियंत्रक आर एच से जोड़कर तार के बिंदु बी से जोड़ देते हैं। इतना लिख दिया, आप लोग रोक रोक करके लिख लेना जो मैं बोल रहा हूं। ओके, लिखना जरूरी है। फिर क्या लिखेंगे, फिर क्या लिखेंगे, फिर लिखेंगे जिस सेल का वैद्युत वाहक बल ज्ञात करना होता है उस सेल के प्लस सिरे को तार के ए सिरे से जोड़ देते हैं तथा ऋण सिरे को माइनस सॉरी ऋण सिरे को एक धारामापी जी से जोड़कर जॉकी जे से जोड़ देते हैं, जिसको खिसका कर तार के किसी भी बिंदु पर स्पर्श कराया जा सकता है। ओके, इतना लिख दिया। इसके बाद में हमें क्या लिखना है, अब लिखना है स्पष्ट है कि बैटरी की धारा, धारा मापी में बैटरी द्वारा प्रवाहित होने वाली धारा ए ई जे मार्ग से प्रवाहित होगी तथा तथा सेल से प्रवाहित होने वाली धारा ए जे ई मार्ग से प्रवाहित होगी। इससे स्पष्ट होता है कि बैटरी तथा सेल की वैद्युत धाराएं एक दूसरे के विपरीत होंगी। ठीक है, इसके बाद में क्या लिखना है, सबसे पहले हम धारा मापी को एक ऐसे बिंदु J1 पर स्पर्श कराते हैं जहां पर A और J1 के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल से कम रहता है। क्या लिखा, A और J1 के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल E से कम रहता है, अतः सेल के धारा की प्रधानता होगी। किसके धारा की प्रधानता होगी, सेल के धारा की प्रधानता होगी, अतः धारा मापी में धारा ए जे वन ई मार्ग से प्रवाहित होगी तथा धारा मापी की सुई एक दिशा में विक्षेपित हो जाएगी। ओके, पुनः पुनः जौकी को खिसकाकर एक ऐसे बिंदु J2 पर स्पर्श कराते हैं, एक ऐसे बिंदु J2 पर स्पर्श कराते हैं जहां पर A और J2 के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल से अधिक होता है, अतः अब बैटरी के धारा की प्रधानता होगी, तब धारा मापी में धारा ए ई जे टू मार्ग से प्रवाहित होगी तथा धारा मापी की सुई दूसरी दिशा में विक्षेपित हो जाएगी। इससे स्पष्ट है कि J1 और J2 के मध्य एक ऐसा बिंदु अवश्य होगा जहां पर धारा मापी की सुई में कोई विक्षेप उत्पन्न नहीं होगा।
वह बिंदु माना J है और यही बिंदु यही बिंदु शून्य विक्षेप स्थिति कहलाता है, नल पॉइंट कहलाता है। अतः बिंदु J और A के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल के बराबर होगा। अर्थात इस स्थिति में A और J के बीच का विभवांतर सेल के वैद्युत वाहक बल के बराबर होता है। ओके, इतनी बात तो हमें समझ में आ गई। अब हम इसके लिए एक नीचे फॉर्मूला लिख देंगे। हमें पता है कि A और J के बीच का विभवांतर अगर हमारा V है और इस तार की टोटल लंबाई हमने मान लिया L है, तो V अपान L को हम क्या कहते थे, क्या कहते थे? V अपान L को हम कहते थे प्रवणता, विभव प्रवणता। समझ रहे हैं ना? K is equal to क्या होता था, याद करिए, K is equal to delta V upon delta X, minus तो केवल ऋणात्मक चिन्ह ये प्रदर्शित करता था कि विभव धीरे धीरे घटता जाता है, ठीक है। डेल्टा V क्या था, विभवांतर था, बिंदुओं के बीच का विभवांतर हमने V मान लिया है, कोई बात नहीं है। डेल्टा X क्या था, दूरी थी, यहाँ पर दूरी क्या है, लंबाई L है, हमने तो L मान लिया, तो V अपान L क्या होगा, अतः लिखेंगे यदि A और J के बीच का विभवांतर V हो तथा तार की लंबाई L हो, तब विभव प्रवणता K is equal to V upon L। Okay, K is equal to V upon L, अतः V is equal to K L होगा। Equation number one. Okay, V is equal to क्या होगा, K L होगा। इतना क्लियर है। अब हमें पता है कि शून्य विक्षेप स्थिति में, यहां पर लिख देना, शून्य विक्षेप स्थिति में विभवांतर वैद्युत वाहक बल के बराबर होता है, अर्थात सेल का वैद्युत वाहक बल E बराबर होगा विभवांतर के V के, अर्थात सेल का वैद्युत वाहक बल E is equal to V का वैल्यू लिख देंगे K L। Okay, K L, K L, बस ये फॉर्मूला ऐसे ही लिख देंगे, E is equal to K L या फिर K is equal to क्या हो जाएगा, K is equal to E upon L भी लिख सकते हो। E यहाँ पर क्या है, वैद्युत वाहक बल है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता मत समझ लेना, ठीक है। तो K is equal to E upon L, बस इस तरह से आपको यहाँ पर लिख करके छोड़ देना है। विभव मापी आपकी पूर्ण हुई। अब एक क्वेश्चन इसमें बहुत अधिक बार पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है कि हम विभव मापी की सुग्राहिता कैसे बढ़ा सकते हैं, विभव मापी की सुग्राहिता को कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो याद रखिए बच्चा, विभव मापी की सुग्राहिता डिपेंड करती है हमारी विभव प्रवणता पर, के पर। के is equal to क्या है, V अपान एल। के जितना कम होगा, मतलब विभव प्रवणता जितनी कम होगी, धारा सॉरी विभव मापी जो है उतनी ही सुग्राही कही जाएगी। अब विभव प्रवणता को कम करने के लिए लंबाई को बढ़ाना होगा। क्या बढ़ाना होगा? तार की लंबाई को। अर्थात हम कह सकते हैं कि तार की लंबाई को बढ़ाकर विभव प्रवणता की सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है। तार जितना लंबा होगा विभव मापी उतनी ही सुग्राही कही जाएगी। तो Potentiometer की सुग्राहिता हम कैसे बढ़ा सकते हैं? तार की लंबाई को बढ़ाकर। लंबा तार ले लें, अभी ए बी की लंबाई कम थी, ज्यादा लंबा तार ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, ज्यादा अच्छा सुग्राही होगा विभवमापी। समझ रहे हैं ना? तो विभवमापी की सुग्राहिता को हम तार की लंबाई को बढ़ाकर बढ़ा सकते हैं। समझ रहे हैं? तो ये मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। आप लोग शेयर नहीं करते हैं तो शेयर अवश्य करिएगा। और हाँ, अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए, जिससे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। बहुत सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं, बहुत सारे चैप्टर्स अभी कंप्लीट हो चुके हैं, न्यूमेरिकल्स चल रहे थे, न्यूमेरिकल्स भी आप लोगों को मिलते रहेंगे, डोंट वरी, बस हमारे साथ बने रहिए, आप हमारा साथ देते रहिए, ठीक है। और हमारे नए चैनल अभी मैंने, मैंने जो बताया था अग्रसेन आर्या पर ज़रूर विजिट करिए, वहाँ पर भी सुनिए हमारी लिखी हुई खुद की, खुद के मुँह से कविताएं। ओके, सो सुनिए एक बार और फिर बताइए आपको कविताएं कैसी लिखी, ठीक है। तो फिर आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, अगली क्लास में हम लोग फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ में। lesson 3 तो कंप्लीट हो गया है, लेसन 4 का अगर कोई टॉपिक छूटा हुआ होगा तो हम अगली क्लास में मिलते हैं लेसन 4 के किसी भी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।